वैसे तो घर बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका जिसमें हम पहले brick work करते हैं, यानी कि चिनाई का काम पहले करते हैं और उसके बाद जाकर हम कॉलम को बनाते हैं। और दूसरा तरीका होता है जिसमें पहले कॉलम को बनवाया जाता है, उसके बाद जाकर आपका स्लैब आता है और उसके बाद जाकर लोग जो है brick work स्टार्ट करते हैं। तो अब सवाल ये आ जाता है कि इन दोनों में से सबसे पहली चीज कौन सी करनी चाहिए? हमें कॉलम पहले बनवाना चाहिए या फिर brick work पहले करना चाहिए? कौन सी मेथड है जिसकी वजह से हमारा घर का काम मजबूत होगा, अच्छी क्वालिटी के साथ कंप्लीट होगा और सालों साल तक हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब किसी भी निर्णय को लेने से पहले हमें इन दोनों के फायदे और नुकसान के बारे में जान लेना चाहिए। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि अगर आप पहले ईंटों का काम करवा लेते हैं और उसके बाद जाकर कॉलम करते हैं तो इसके क्या फायदे और क्या नुकसान होते हैं। अब ये जो प्रकार है जिसमें कि पहले ईंटों का काम किया जाता है, ये अक्सर ही आप एक या फिर दो मंजिला इमारतों के लिए देख सकते हो। अब इस प्रकार का फायदा यह होता है कि पहले brick work होने के बाद आप जब कॉलम को कास्ट करते हैं तो कॉलम और brick work इन दोनों के बीच में अच्छा खासा बॉन्डिंग तैयार हो जाता है, जिस वजह से आगे चल के जो दीवार और कॉलम के बीच में क्रैक दिखाई देते हैं वो आपको आगे चल के बिल्कुल भी दिखाई नहीं देते हैं। अब इस प्रकार का दूसरा फायदा ठेकेदार को होता है, क्योंकि उन्हें सेंटरिंग का मटेरियल जो है वो कम लगता है। अगर 9 इंची दीवार है तो वहां पर साइड में सिर्फ दो प्लाई लगाने के बाद उनका काम जो है वो खत्म हो जाता है। अब ये तो हो गए पहले दीवार बनाने के फायदे। तो अब जानते हैं नुकसान के बारे में। जब भी आप पहले दीवार बनाते हैं और आगे चल के कॉलम को कास्ट करते हैं तो सबसे पहला नुकसान ये आ जाता है कि आपके कॉलम को एक प्रॉपर फिनिशिंग नहीं मिल पाती है। अब जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पर कॉलम के साइड में जो brick work है वो एक लाइन में नहीं है, इस वजह से यहाँ पर जो कॉलम कास्ट किया जाएगा वो भी प्रॉपर लाइन लेवल में नहीं होगा। तो यहाँ पर दूसरा बड़ा नुकसान यह आ जाता है कि brick work पहले करने की वजह से कॉलम का जो साइज है वो कम या फिर ज्यादा हो सकता है। हालांकि मिस्त्री शुरुआती वक्त में कॉलम का साइज सही रखते हैं, पर यहाँ पर ऐसा देखा जाता है कि जब लिंटल के ऊपर काम चला जाता है तो कॉलम का साइज थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है। अब यहाँ पर पहले brick work करने का तीसरा डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि पहले brick work होता है, उसके बाद जब आप कॉलम का कॉन्क्रीटिंग वर्क करते हो तो वहां पर अगर आपकी ईंटें सूखी हुई है तो वो उस कंक्रीट में जो पानी है उसे अपने अंदर खींच लेंगी, जिसकी वजह से आपकी जो कॉलम की स्ट्रेंथ है वो कम हो सकती है। और ये जो मेथड है जिसमें हम पहले brick work करते हैं तो इसकी वजह से आपका जो घर बनाने का स्पीड है वो भी थोड़ा सा कम हो जाता है। इसका कारण ये होता है कि पहले आप brick work करते हो, फिर थोड़ा सा रुकते हो, उसके बाद जाकर आपको कॉलम कास्ट करना पड़ता है और फिर उसके बाद आप जो है स्लैब को कास्ट करते हो। यानी कि इस प्रोसेस में अच्छा खासा टाइम जो है आपका चला जाता है। और जब आप पहले दीवार बनाते हो और दीवार लाइन लेवल में नहीं है, ऐसे समय में आपका जो कॉलम है उसे भी प्रॉपर कवरिंग नहीं मिल पाती है। अगर प्रॉपर कवरिंग नहीं है ऐसे समय में आपका जो सरिया है उसे जल्दी जंग पकड़ सकता है। अगर आपकी दीवार कॉलम के साइड में ज्यादा बेंड है तो उस वजह से आपका कॉलम भी बेंड हो जाएगा, इस वजह से ऊपरी मंजिल पर आपको कॉलम का सेंटर नहीं मिल पाएगा। और जैसा कि आप देखते होंगे कि दीवार के साइड में जो शटरिंग किया जाता है तो वहां पर सीमेंट स्लरी ज्यादा बहने के चांसेस होते हैं, जिस वजह से आगे चल के कॉलम के ऊपर आपको हनी कॉम्बिंग जैसी समस्या दिखाई दे सकती है। तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पर पहले दीवार बनाने के फायदे कम है और नुकसान ज्यादा है। अब जानते हैं अगर आप पहले कॉलम बनाते हैं तो इसके क्या फायदे और क्या नुकसान है। पहले कॉलम बनवाना आरसीसी स्ट्रक्चर में एक प्रॉपर मेथड माना जाता है। इसी वजह से बड़ी जो बिल्डिंग्स होती है, वहाँ पर इसी प्रैक्टिस को फॉलो किया जाता है। अब यहाँ पर सबसे पहला फ़ायदा यह आ जाता है कि कॉलम का साइज़ और शेप आपको प्रॉपर मिल पाता है। अगर आपने सही तरीके से सेंटरिंग वर्क इस्तेमाल किया है तो आपको कॉलम कहीं पर भी बेंड नहीं दिखाई देगा। एक लाइन लेवल में आपको आपका कॉलम जो है वो कास्ट हुआ मिल जाएगा। और स्टार्ट टू एंड कॉलम बनाने की वजह से आपका कॉलम रिड्यूस होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। और अगर आगे चल के यहाँ पर आपको हनी कॉम्बिंग दिखाई देती है तो आप उसे तुरंत ही क्लियर कर सकते हो। और यहाँ पर ईंटें साइड में न होने के कारण आपके कंक्रीट का जो पानी है, उसे खींचने का कोई भी सवाल पैदा नहीं होता है। और पहले कॉलम बनाने का सबसे इंपॉर्टेंट फ़ायदा यह होता है कि इसकी वजह से आपका काम जो है वो जल्दी कंप्लीट हो पाता है। जो बड़ी बिल्डिंग्स होती है, वहाँ पर क्या करते हैं, पहले कॉलम को कास्ट किया जाता है, उसके बाद स्लैब आता है। यही प्रोसेस जो है उसे दो तीन स्लैब तक दोहराया जाता है, उसके बाद नीचे से जो है brick work को स्टार्ट किया जाता है। इससे ऊपरी जो स्लैब है, उनका भी काम शुरू रहता है और नीचे से साइमल्टेनियसली आपका brick work भी चलता रहता है। तो इससे बड़ी बिल्डिंग में काम तेज़ी के साथ कंप्लीट होने में मदद मिलती है। अब यहाँ पर नुकसान की बात करें तो पहले कॉलम बनाने का नुकसान यह होता है कि यहाँ पर आपकी दीवार और कॉलम इन दोनों के बीच में आपको आगे चल के वर्टिकल क्रैक्स दिखाई देते हैं। इसका सिंपल कारण यह होता है कि यहाँ पर कॉलम और दीवार इन दोनों के बीच में ज़्यादा बॉन्डिंग नहीं होती है, जिस वजह से आगे चल के यहाँ पर आपको क्रैक दिखाई देते हैं। तो इससे बचने के लिए आप कॉलम और दीवार इन दोनों के बीच में इस तरह से चिकन मेश या फिर फाइबर मेश का इस्तेमाल कर सकते हो, जिसकी मदद से आगे चल के आपके दीवारों के ऊपर आपको क्रैक दिखाई नहीं देंगे। हालाँकि कॉलम और दीवारों के बीच में जो क्रैक आते हैं, उनसे बचने के लिए कौन कौन से इलाज करने चाहिए, इसके बारे में हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी है। आई बटन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूँगा, आप इस वीडियो के बाद जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। अब जैसे कि हमने यहाँ पर देखा है, पहले दीवार बनाने के फ़ायदे कम है और नुकसान ज़्यादा है। ऐसा होते हुए भी आज भी बहुत सारे घरों में पहले दीवारों को बनाया जाता है, उसके बाद जाकर स्लैब को कास्ट किया जाता है। तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो कुछ सावधानियाँ आपको ज़रूर बरतनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज आपको ये देख लेनी है, जो brick work आप करने वाले हैं वो लाइन लेवल में होना चाहिए। खास करके जो आपकी कॉलम की साइड होती है, जहाँ पर आपका कॉलम होने वाला होता है, वहाँ पर लोग जो है brick work को लाइन लेवल में नहीं लेते हैं, जो कि एक कारण होता है जिस वजह से कॉलम जो है वो बेंड हो जाता है। और यहाँ पर आपको कवर का भी ध्यान रखना है, चारों बाजू को प्रॉपर कवर आपके कॉलम को मिलना चाहिए। और जब भी आप brick work स्टार्ट करने वाले होते हो, ऐसे समय में आपको कॉलम का जो साइज है उसे ध्यान में रखते हुए ही brick work को स्टार्ट करना है। और जब भी आप कॉलम का कंक्रीट करने वाले होते हो, उससे पहले आपको कॉलम की बाजू की जो दीवारें हैं उन्हें अच्छे से भिगो लेना है, क्योंकि अगर दीवारों की ईंटें गीली होंगी तो वो अपने अंदर कंक्रीट के पानी को नहीं खींचेंगी। इस वजह से आपके कंक्रीट के स्ट्रेंथ के ऊपर भी कोई इफेक्ट नहीं होगा। और जो शटरिंग वर्क होता है, यहाँ पर 9 इंची जब आपकी दीवार होती है तो उसके आजू बाजू में सीमेंट स्लरी बहने के ज्यादा चांसेस होते हैं, तो वहाँ पर आपको अच्छे से पैकिंग कर लेनी है, जिससे कि सीमेंट स्लरी जो है वो शटरिंग वर्क से निकल ना पाए। अब इस वीडियो में हमने पहले दीवार या फिर पहले कॉलम बनाने के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, इनके बारे में देखा है। साथ में हमने ये भी देखा है अगर आप पहले दीवार बनाते हैं तो कौन-कौन सी चीजों की तरफ आपको ध्यान देना चाहिए। अब फैसला आपके हाथ में है, आप इसमें से पहली कौन सी चीज करना पसंद करोगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।